सही लिखना है, कैसे सही पढ़ना है, वो केवल ग्रामर से नहीं सीखा जा सकता। उसमें ग्रामर का रोल तो है, ग्रामर एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन ग्रामर के साथ साथ में जो लॉजिक है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो हमें दोनों का बैलेंस बना के अप्रोच करना होता है लैंग्वेज को। तो आज मैं आपको ग्रामर और वर्सेस लॉजिक कैसे काम करता है सेंटेंस में, इसको हम लोग समझेंगे। लेकिन उससे पहले एक दो पॉइंट्स जो मैं आपको रिवाइज करवा देना चाहता हूँ इस सेंटेंस में, जो मैं चाहूँगा आप लोग समझ लें, वो ये है कि जब भी हम कोई सेंटेंस लिखते हैं, ठीक है, कोई भी सेंटेंस हम बच्चे लिखते हैं तो सेंटेंस में आप देखते होंगे कि एक तो होता है स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंस, एक होता है मीनिंग ऑफ द सेंटेंस। तो सेंटेंस के दो कंपोनेंट्स हो गए, एक हो गया स्ट्रक्चर, ठीक। स्ट्रक्चर का मतलब कि सेंटेंस में सब्जेक्ट ये है, प्रेडिकेट ये है, कॉम्प्लीमेंट ये है, ऑब्जेक्ट ये है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ये है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ये सब स्ट्रक्चर हो गया। उसके बाद में मीनिंग, कि वो जो सेंटेंस है वो कोई ना कोई मैसेज कन्वे कर रहा है, तो वो जो मीनिंग है वो भी उसी सेंटेंस का एलिमेंट है, वो भी उसी का पार्ट है। हम उसको उस सेंटेंस से अलग रख के नहीं सही इंग्लिश सीख सकते। जब लोग उस पार्ट को हटा देते हैं, लर्नर्स जब उस पार्ट को इंक्लूड नहीं करते हैं लर्निंग में, तो फिर वो रूल्स की तरफ जाते हैं, एक्सेप्शंस की तरफ जाते हैं, फिर वो रूल्स पढ़ते हैं, एक्सेप्शंस पढ़ते हैं, ठीक है, इस तरीके से उनकी अप्रोच डेवलप होती है। लेकिन अगर हम स्टार्टिंग से ही वो कंपोनेंट जो है उसको भी अपना फोकस में रखें और उस पर भी ध्यान रखें कि लैंग्वेज सीखने का मतलब केवल ग्रामर के यूजेस सीख लेना, ये क्या सही है क्या गलत है वो सीख लेना नहीं है, समझना भी कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम लिख रहे हैं, जो हम बोल रहे हैं, वो हमें भी समझ में आए, ठीक। वो तभी संभव है जब हम उस सेंटेंस के मीनिंग पर भी फोकस करें, उसके कॉम्प्रिहेंशन पर भी फोकस करें। अब देखिए, स्ट्रक्चर जो होता है वो किसी सेंटेंस का सही है गलत है ये कैसे डिसाइड होता है, ठीक है, और किसी भी सेंटेंस का जो मीनिंग है वो लॉजिकल है नहीं है ये कैसे डिसाइड होता है। तो इसके लिए होता क्या है कि ग्रामर जो होती है, जब हम ग्रामर सीखते हैं किसी भी लैंग्वेज में, हर एक लैंग्वेज में ग्रामर होती ही है, संस्कृत में भी व्याकरण है, हिंदी में भी व्याकरण है, इंग्लिश में भी ग्रामर है। तो जो ग्रामर होती है, ग्रामर से हम ये सीखते हैं कि सेंटेंस को कैसे हमें लिखना है, ठीक, कौन सा वर्ड कहाँ पर यूज़ होगा, किस फॉर्म में यूज़ होगा, ये सब हम ग्रामर से सीखते हैं, ठीक। लेकिन जो किसी सेंटेंस का मीनिंग जो है वो लॉजिकल है या नहीं लॉजिकल है, गलत है या नहीं है, वो हमें कैसे पता चलता है? वो हमें पता चलता है कॉन्टेक्स्ट से। कॉन्टेक्स्ट का मतलब है सिचुएशन, जिस सिचुएशन को वो सेंटेंस रेफर कर रहा है कि वो सिचुएशन लॉजिकल है या नहीं है, ठीक। अब कोई सिचुएशन लॉजिकल है या नहीं हमें कैसे पता चलेगा?
कॉमन सेंस है ह्यूमंस का हमारा कॉमन सेंस, तो हम इंसानों का अपने कॉमन सेंस होता है, ठीक। जैसे कोई पर्सन अगर हमसे ये कहे आ, कि कल मैंने एक पुल देखा आसमान में था, ठीक है, तो आसमान में पुल था, तो ये कहने वाले ने तो कह दिया, उसने ग्रामर के हिसाब से सही बोल दिया, सही लिख दिया, बट अब हमें सोचना है कि आसमान में पुल कैसे, फाउंडेशन कहाँ मिलेगी उसे, पुल भैया के स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो आप आसमान में बना दोगे तब तो नीचे गिरेगा आके, हैं, तो वो हवा में रुकेगा कैसे? तो ये हमें कॉमन सेंस यूज़ करना है कि ऐसे कैसे। तो कोई भी सेंटेंस जो है वो जिस सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, जिस कॉन्टेक्स्ट को वो रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, वो सिचुएशन लॉजिकल है या नहीं है, ठीक, ये हमें अपने कॉमन सेंस से पता चलता है। अपनी समझ का यूज़ करना पड़ता है। समझ का मतलब है देश दुनिया की नॉलेज कि आप समाज के बारे में, अपने आसपास होने वाली चीज़ों के बारे में कितना समझते हो। तो वो जो आपकी नॉलेज है, your knowledge about the world around yourself, तो आपके आसपास की जो दुनिया है उसको लेकर जो आपकी समझ है, ठीक है, उससे पता चलता है कि ये जो सिचुएशन सेंटेंस रिप्रेजेंट कर रहा है ये सिचुएशन लॉजिकल है या नहीं है। मतलब ये लिखा गया सेंटेंस जिस मीनिंग को कन्वे कर रहा है वो कोई सेंसिबल मीनिंग है या नॉनसेंस मीनिंग है, वो हमें अपने कॉमन सेंस से पता चलता है। तो ये दोनों पार्ट हमें सीखने। अब लास्ट क्लास में हम लोग ये वाला पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, तो जैसा कि तुम लोगों का रिस्पॉन्स था उससे मैंने जाना कि भाई सही है, अच्छी है, तुम लोगों ने मेहनत अच्छी की है, फंडामेंटल्स में दिए गए कॉन्टेक्स्ट कंटेंट को आप लोगों ने अच्छे से रिवाइज किया, बढ़िया पढ़ा है। अब इसको और हम लोग थोड़ा सा ध्यान दे लेते हैं, एक दो क्लासेस में ये जो कंपोनेंट है इसको भी अपना कवर कर लेते हैं, फिर हम लोग चैप्टर्स स्टार्ट कर सकते हैं। फिर हम एक ऐसी कंडीशन में होंगे कि हम चैप्टर्स की शुरुआत कर पाएँ। आ जाइए, तो आज आपके सामने क्या है, कुछ सेंटेंसेस रहेंगे, हमें वो सेंटेंसेस पढ़ने और उन सेंटेंसेस को पढ़कर ये समझना है कि ये लिखे गए सेंटेंसेस जो हैं ये करेक्ट हैं या नहीं करेक्ट हैं in terms of grammar and in terms of logic, कि मतलब लॉजिकली और ग्रामेटिकली क्या ये दोनों तरीके से सही सेंटेंसेस हैं या गलत हैं। अगर एक भी तरीके से गलत हैं, चाहे ग्रामेटिकली चाहे लॉजिकली, तो हमें उनको करेक्ट करना है या हमें समझना है कि हाँ भाई ये इस वजह से गलत है, ठीक। तो अब देखिए आपके सामने दो क्वेश्चंस हैं। I haven't ever heard of such a movie as is talking about, और दूसरा लिखा the theory which completely change the concept what time is is Einstein's theory of relativity, ठीक है। ये दोनों सेंटेंस आप पढ़िए और पढ़कर ये बताइए क्या इनमें से कोई भी सेंटेंस या दोनों सेंटेंस गलत है ग्रामेटिकली या लॉजिकली, आइदर वे, ठीक है, या फिर सही है, कोई भी गलती नहीं है और ये सेंटेंसेस एकदम सही है। ये हमें समझना है। चलिए कोशिश कीजिए सभी लोग, सभी लोग कोशिश करेंगे और अपना आंसर जल्दी से कमेंट करेंगे।
समझना है, मेन बात इस पे है कि कोई जल्दबाजी नहीं है हमें आंसर बताने की। आ, मुझे आपके आंसर से कोई लेना देना नहीं है, मैं आंसर्स के लिए पढ़ाता भी नहीं हूँ और मुझे लगता है जो समझदार बच्चे होते हैं वो आंसर के लिए पढ़ते भी नहीं हैं, ठीक है। हम इसलिए ये क्लास कर रहे हैं कि जिससे हमारा सेंस डेवलप हो, लैंग्वेज सेंस डेवलप हो, हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, ठीक, जो हम बार बार बात करते हैं कॉमन सेंस की, वो डेवलप हो। तो फोकस होना चाहिए समझने पे कि जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम सुन रहे हैं, वो हमें समझ में आए, ये ज़्यादा ज़रूरी है। वो हमें याद हो जाए ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। होता यह है कि जब आपको कोई बात समझ में आ जाती है तो वो याद हो ही जाती है अपने आप, और अगर आप बिना समझे किसी बात को ज़बरदस्ती याद करने की कोशिश करेंगे तो बेमतलब अपने को थका लेंगे, ठीक है, और वो आपको याद होगी भी नहीं, या याद हो भी जाएगी तो उससे आप फ़ायदा नहीं उठा पाओगे जितना आपको फ़ायदा मिलना चाहिए। तो हमारा फोकस आंसर्स कभी नहीं होने चाहिए। मेरा फोकस कभी आंसर्स नहीं होता पढ़ाते समय। तो अगर आप ऐसे लर्नर हो कि आपका फोकस भी आंसर नहीं है सीखते समय, तो बस बन गई जोड़ी, ठीक। चलिए, दोनों में से कौन सा सही कौन सा गलत ये कमेंट करेंगे। अब ऐसा लग रहा है क्या, क्या लग रहा है कि पहले वाला सही है दूसरा वाला गलत है, ये लग रहा है, है क्या ये अब हमें सोचना है। ये तो वो है जो हमें लगा, अब हमें सोचना है कि है क्या सही है गलत। देखिए मोस्ट टाइम हमारे साथ क्या होता है कि हम उस बात को सही मानते हैं जो हमें सही लगती है, और उस बात को गलत मानते हैं जो हमें गलत लगती है। लेकिन जो हमें सही लगा है या जो हमें गलत लगा है, कोई ज़रूरी तो नहीं है वो सही या गलत ही होगा। हो सकता है जो आपको सही लग रहा हो वो गलत हो, और ऐसा भी हो सकता है जो आपको गलत लग रहा हो वो सही हो। तो हमारा फोकस किस बात पे होना चाहिए? हमारा फोकस इस बात पे होना चाहिए कि सही क्या है, गलत क्या है, हम वो सीखें। हम ये ना सीखें कि हमें क्या सही लग रहा है या हमें क्या गलत लग रहा है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, वो बेकार की बातें हैं। आपको क्या सही लग रहा है वो आप अपने तक रखो, आपको क्या गलत लग रहा है वो आप अपने तक रखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा। फर्क इससे पड़ने जा रहा है कि अगर आप ये जान पाओ कि सही क्या है गलत क्या है ऑब्जेक्टिवली, तो subjective approach doesn't work. Subjective approach तो काम करती नहीं है। ऑब्जेक्टिवली अगर आप लैंग्वेज को अप्रोच कर पा रहे हैं तो फिर अब सही रास्ता हमने पकड़ लिया है। तो हमें वो रास्ता बनाना है सीख कर, ठीक है, जो कि ऑब्जेक्टिवली जिस पे हम चल पाए। चलिए, तो अच्छा, किसी को दोनों गलत लग रहे हैं, किसी को एक गलत लग रहा है। चलिए अब मैं आपको समझाता हूँ। देखिए पहले मैं आंसर बता देता हूँ फिर आपको समझाता हूँ। ये जो दो बच्चे, ये जो दो सेंटेंस हमारे सामने लिखे हुए हैं बच्चों, इनमें से ये वाला सेंटेंस जो है वो सही है, इसमें कोई मिस्टेक नहीं, और ये वाला गलत है, उसको हमें सही करना पड़ेगा।
ठीक, अब ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो दोनों सही हैं। ऊपर लिखा गया सेंटेंस ग्रामेटिकली गलत नहीं है, लॉजिकली गलत है, जो उसका मीनिंग है वो सेंसिबल नहीं है, ठीक है, वो मतलब फैक्ट को काउंटर कर रहा है, इसलिए गलत है। तो मैं आपको समझाता हूँ इन दोनों को। सबसे पहले इसको समझ लेते हैं सही क्यों है। कुछ लोगों को ये लगा होगा कि ये गलत है कि दो बार हमने इस गलत लिख दिया, लेकिन ये मैं पहले आपको समझा देता हूँ ये सही क्यों है। देखिए ये जो पूरा सेंटेंस है ये आपको कैसे देखना है। द थियोरी सब्जेक्ट है, ठीक है, is Einstein's theory of relativity, ये इसका प्रेडिकेट है। इस प्रेडिकेट में वर्ब इज है, आइंस्टाइन्स थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी ये इसका कॉम्प्लीमेंट है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, और ये हमारी मेन क्लॉज है। The theory is Einstein's theory of relativity, ये इतना हो गया। अब उसके बाद में जो बचा रह जाता है वो क्या है, देखिए समझिए। Which completely change the concept what time is, ये एक रिलेटिव क्लॉज है, ठीक। इस रिलेटिव क्लॉज में ये जो विच रिलेटिव प्रोनाउन हमने यूज किया है इसका एंटीसीडेंट द थ्योरी है, और ये विच रिलेटिव प्रोनाउन जो है वो अपनी इस रिलेटिव क्लॉज का सब्जेक्ट है, और इस रिलेटिव क्लॉज का जो, जो प्रेडिकेट है वो ये है कंप्लीटली चेंज द कॉन्सेप्ट, ठीक है। नाउ व्हाट कॉन्सेप्ट ये बताने के लिए हमने एक अपोजिटिव केस की नाउन क्लॉज लिख रखी है, व्हाट टाइम इज। तो व्हाट टाइम इज जो है ना ये एक नाउन क्लॉज है, और इस नाउन क्लॉज को हमने अपोजिटिव केस में यूज कर रखा है। अपोजिटिव किसका बना के, कॉन्सेप्ट का बना के कि कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक। तो कुल मिला के ये जो रिलेटिव क्लॉज है which completely change the concept, तो इसमें विच सब्जेक्ट है, कंप्लीटली चेंज जो है वो वर्ब है, और द कॉन्सेप्ट चेंज वर्ब का ऑब्जेक्ट है, और जो कॉन्सेप्ट नाउन है उसके लिए हमने एक अपोजिटिव केस में नाउन क्लॉज लिखी है व्हाट टाइम इज। तो व्हाट टाइम इज एक नाउन क्लॉज है जो कि द कॉन्सेप्ट के लिए अपोजिटिव केस में यूज हुई है। अब आप समझ में आ गए होंगे सेंटेंस है ये। तो ये जो हमने इज लिखा पहले वाला, ये इज इस नाउन क्लॉज की लिंकिंग वर्ब है, और इस लिंकिंग वर्ब का सब्जेक्ट है टाइम है, और कॉम्प्लीमेंट है व्हाट है। अब चूंकि व्हाट जो है वो कनेक्टिंग वर्ड भी है, तो कनेक्टिंग वर्ड जो होते हैं वो अपनी क्लॉज की स्टार्टिंग में लिखे जाते हैं, तो इसीलिए हमने व्हाट को स्टार्टिंग में लिख रखा है, लेकिन व्हाट जो है वो इस इज लिंकिंग वर्ब का कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है बच्चे, कि जो इस वर्ब है इसका सब्जेक्ट टाइम है और व्हाट इसका कॉम्प्लीमेंट है, और व्हाट टाइम इज एक नाउन क्लॉज है जो कि इस सेंटेंस में अपोजिटिव केस में यूज की गई द कॉन्सेप्ट के लिए, ठीक। Which completely change the concept एक रिलेटिव क्लॉज है जिसका सब्जेक्ट विच है जो कि द थ्योरी एंटीसीडेंट के लिए यूज किया गया है, और विच जो है वो इस रिलेटिव क्लॉज का सब्जेक्ट है। इस रिलेटिव क्लॉज का प्रेडिकेट है completely change the concept. Completely adverb है, चेंज वर्ब है, द कॉन्सेप्ट उसका ऑब्जेक्ट है वर्ब का, ठीक। तो जब आप ऐसे देखोगे तो समझ जाओगे कि ये इस वर्ब नाउन क्लॉज की वर्ब है और ये इस वर्ब लिंकिंग वर्ब की, और ये हमारे मेन क्लॉज की वर्ब है। तो कुल मिला के सेंटेंस सही है, इसमें कोई भी ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं है। अच्छा, लॉजिकली भी सही है, ये तो ग्रामर का हमने एनालिसिस कर लिया तो ग्रामेटिकली ये सेंटेंस सही है। अब अगर आप इसको लॉजिकली देखेंगे तो भी ये सही है। क्यों सही है? सेंटेंस का मतलब समझते हैं। द थ्योरी, वो थ्योरी कौन सी, which completely change the concept, जिसने कंप्लीटली उस कॉन्सेप्ट को चेंज कर दिया। कौन सा कॉन्सेप्ट? व्हाट टाइम इज, कि समय क्या है, इस कॉन्सेप्ट को जिसने कंप्लीटली चेंज कर दिया है वो थ्योरी क्या है? Is Einstein theory of relativity. वो थ्योरी है आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। आइंस्टाइन ने बताया ना कि टाइम भी रिलेटिव है, ठीक। तो ग्रामेटिकली भी सही है, लॉजिकली भी सही है। अब उस एग्जाम्पल पे जाइए। आई सब्जेक्ट है, हैवेंट एवर हर्ड वर्ब है, ऑफ सच मूवी ऑब्जेक्ट हो गया, सच मूवी ऑब्जेक्ट हो गया ऑफ का। एज इज टॉकिंग अबाउट ये एक रिलेटिव क्लॉज हो गई जिसमें एज जो है हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है और अबाउट प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब इसमें दिक्कत क्या है हमें ये समझना है, ठीक। दिक्कत इसमें देखिए बच्चे ये है कि ये जो हमने लिखा है ना हैवेंट एवर हर्ड, ठीक, I haven't ever heard, ever का मतलब at any point in time, और हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखा। प्रेजेंट, अगर ये बातें आप पहले से जानते हो तो ठीक है, नहीं जानते तो आगे सीख जाओगे। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो होता है इसका टाइम पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है, ठीक। और अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को नेगेटिव मीनिंग में यूज कर रहे हैं तो इसका मतलब हमने पास्ट को और प्रेजेंट को दोनों को नेगेटिव कर दिया। तो कहने का मतलब जिस एक्शन को हम यहाँ पे रेफर कर रहे हैं वो एक्शन ना तो पास्ट में वैलिड है ना प्रेजेंट में वैलिड है, मतलब ना वो पास्ट में ये काम हुआ है ना प्रेजेंट में काम हुआ है। तो अगर मैं ये कह रहा हूँ I haven't ever met him, मैं उससे कभी नहीं मिला, तो इसका मतलब ना तो पास्ट में कभी मिला ना प्रेजेंट में अभी तक मिला। ये मतलब हो गया I haven't ever met him या I have never met him. तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मतलब पास्ट प्लस प्रेजेंट है। अगर आप प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को नेगेटिव में यूज करते हैं तो इसका मतलब वो एक्शन पास्ट के लिए भी नेगेटिव है और प्रेजेंट के लिए भी नेगेटिव है। कहने का मतलब वो एक्शन ना पास्ट में हुआ ना प्रेजेंट में हुआ, ठीक है। ऐसा हो सकता है I have never met him कि मैं उससे कभी नहीं मिला, ना पास्ट में ना प्रेजेंट में। लेकिन वहाँ देखो वर्ब हर्ड लिखी है, I haven't ever heard of such a movie as is talking about. जैसी मूवी के बारे में बात कर रहा है ऐसी मूवी के बारे में मैंने पहले कभी नहीं सुना, अब तो सुन लिया, नहीं तो पता कैसे ही कैसी मूवी के बारे में बात कर रहा है। अगर तुमने कभी ऐसी मूवी के बारे में सुना ही नहीं तो तुम्हें पता कैसे चला कि कैसी वो मूवी है जिसके बारे में बात कर रहा है। तो इसका मतलब हो सकता है तुमने पहले कभी ना सुना हो लेकिन अब तो सुन लिया।
बात समझ में आ रही है? तो ये काउंटर कर रहा है मीनिंग को। लॉजिकली ये सेंटेंस ना लॉजिक को सेटिस्फाई नहीं कर सकते, क्योंकि इसका जो मीनिंग है वो ट्रुथ को काउंटर कर रहा है। सच्चाई ये है कि अब आप जान चुके होगे वो मूवी कैसी है जिसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, तभी आपने ये सच यूज़ किया। अगर जान नहीं पाए होते कैसी मूवी है तो सच डिटर्मिनर यूज़ नहीं होता। तो इसका मतलब अब तो तुम जान चुके हो कैसी मूवी के बारे में बात की जा रही है, तो अब अगर ये जान चुके हो तो इसमें प्रेजेंट तो पॉजिटिव हो गया, पास्ट नेगेटिव है। पास्ट में हो सकता है तुमने ऐसी मूवी के बारे में कभी ना सुना हो, लेकिन अब प्रेजेंट में तो सुन चुके हो। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस तो पास्ट और प्रेजेंट दोनों को नेगेटिव कर रहा है, लेकिन अब दोनों नेगेटिव तो रहे नहीं, केवल पास्ट नेगेटिव है, प्रेजेंट तो पॉजिटिव हो गया। तो अब इसको कैसे सही करेंगे? अब इसको सही करने का तरीका पता है क्या बच्चा? इसको सही करने का तरीका ये है कि आप यहाँ पे लिख दो I haven't ever before, I haven't ever heard of such movie before, या बिफोर यहाँ पे मत लिखो क्योंकि वो रिलेटिव प्रोनाउन उसके एंटीसीडेंट के बीच में आ जाएगा, यहीं लिख दो I haven't ever before heard a movie, I haven't ever before heard of a movie, such a movie as is talking about. तो लो ये भी सही हो गया। तो अगर हम यहाँ पे बिफोर लिख दें तो ये भी सही है, लेकिन अगर हम बिफोर ना लिखें तो ये गलत है, ठीक। खैर अब थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, हो सकता है थोड़ा बहुत ना भी समझ में आया हो। तो मैं एक दो ना एक्स्ट्रा एग्जाम्पल अपनी तरफ से लिख के आपको समझा देता हूँ। देखिए सारे बच्चे ध्यान देंगे। मैंने एक सेंटेंस लिखा, I have never watched such a movie as he is talking about. अब जैसे मैंने लिखा I have never watched such a movie as is talking about, कि मैंने तो ऐसी मूवी कभी नहीं देखी जैसी मूवी के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस लिखा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का टाइम पास्ट प्लस प्रेजेंट होता है, ठीक है, और हमने इसमें नेवर लिख दिया। नेवर लिख देने का मतलब यह है कि यहाँ पर पास्ट भी नेगेटिव हो गया और प्रेजेंट भी नेगेटिव हो गया। मतलब ना तो मैंने ऐसी कोई मूवी पास्ट में देखी, ना मैंने भी प्रेजेंट में देख पाई, तो ये सही है। लेकिन अगर आप हर्ड लिख दोगे तो ये लॉजिकल हो जाएगा, क्योंकि हर्ड का मतलब सुनना है, तो कहने का मतलब आप सुन तो चुके होगे। मान लीजिए किसी मूवी के बारे में बात हो रही है और मैंने उस मूवी के बारे में सुना लोगों को बात करते हुए, लेकिन जिसके बारे में मैंने सुना है उसके बारे में मैंने कभी देखा नहीं है, तो ये तो पॉसिबल हो सकता है कि आपने सुना है भी देखा नहीं है, ठीक है। लेकिन अब आप कहो कि नहीं मैंने ऐसी मूवी के बारे में कभी सुना ही नहीं जिसके बारे में बात कर रहे हैं, तो पास्ट में नहीं सुना होगा, प्रेजेंट में तो सुन लिया ना, तो पास्ट पॉजिटिव हो गया, प्रेजेंट नेगेटिव हो गया, तो सॉरी पास्ट नेगेटिव हो गया, प्रेजेंट पॉजिटिव हो गया। तो वैसी सिचुएशन में हमें बिफोर लिखना पड़ता है। मैं लिख के समझाता हूँ, ऐसे हो सकता है तुम्हें थोड़ा कंफ्यूजन करे। देखो लिख लेते हैं, आ जाओ। I have never heard of such a movie as he is talking about. तो अगर हम यहाँ पर ये लिख दें I have never heard of such a movie, तो ये पास्ट प्लस प्रेजेंट हो गया, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मतलब पास्ट प्लस प्रेजेंट हो गया, और हमने इसमें नेवर लिख दिया, तो नेवर लिखने का मतलब ये एक्शन पास्ट के लिए भी नेगेटिव हो गया, प्रेजेंट के लिए भी नेगेटिव हो गया। ना ये काम कभी पास्ट में हुआ ना प्रेजेंट में हुआ। लेकिन इस चीज़ सोचो, ये तो लॉजिकल नहीं हो सकता ना, ये तो लॉजिक को डिफाई कर रहा है स्टेटमेंट। अगर हम ये कह रहे हैं कि मैंने कभी ऐसी मूवी के बारे में ना पास्ट में सुना ना प्रेजेंट में सुना, तो तुम्हें पता कैसे चला ये कैसी मूवी है? भाई अगर तुम्हें पता चल गया कि ऐसी मूवी के बारे में, तो ऐसी मूवी का मतलब मूवी का टाइप तुम्हें पता चल चुका है, पता चल चुका है तो उनकी बात सुनकर ही पता चला होगा, तो इसका मतलब प्रेजेंट में तो तुम सुन चुके हो, पास्ट में पहले कभी नहीं सुना होगा, तो अब प्रेजेंट में तो हम सुन चुके हैं ना उस मूवी के बारे में, तो प्रेजेंट पॉजिटिव हो गया, पास्ट नेगेटिव है। तो अगर हम हैव नेवर हर्ड लिखेंगे तो नेवर तो पास्ट और प्रेजेंट दोनों को नेगेटिव कर देगा, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में तो <clears throat> दोनों टाइम इंक्लूडेड होते हैं। तो अब हम क्या करें, बिफोर लिख दो, I have never before, I have never before heard of such a movie as is talking about. तो इसका मतलब हो गया कि मैंने पहले कभी ऐसी मूवी के बारे में नहीं सुना, अब तो सुन ही लिया, बट नाउ आई हैव। तो यहाँ पे एक अंडरस्टूड मीनिंग हो जाएगा, but now I have, but now I have heard, लेकिन अब मैंने ऐसी मूवी के बारे में सुन लिया पहली बार। तो ये हमें ध्यान रखना है कि जब हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में नेवर लिखते हैं, ठीक है, तो वो पास्ट और प्रेजेंट दोनों का नेगेशन होता है, वो पास्ट का भी नेगेशन होता है और प्रेजेंट का भी नेगेशन होता है। कुछ सिचुएशंस ऐसी बनती हैं जिनमें पास्ट नेगेटिव होता है, प्रेजेंट नहीं नेगेटिव होता, प्रेजेंट पॉजिटिव होता है, तो नेवर के साथ बिफोर लिखना पड़ता है, तो वहाँ पर आपको नेवर के साथ में बिफोर लिखना चाहिए, ठीक है। अब ये तो मूवी वाला सेम एग्जाम्पल है, उसी से मैंने तुम्हें समझा दिया। अब दो एग्जाम्पल मैं अपनी तरफ से लिखता हूँ, ठीक, तो समझ के उनके आंसर बताना। My fellow passenger is a bit nervous as he has never been on a plane. एक क्वेश्चन। दूसरा, I have never before visited Agra, but I shall visit Agra next month.
अब देखो यहाँ पे हमने लिखा है never have never before visited Agra. तो ये पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मतलब पास्ट प्लस प्रेजेंट, ठीक है। ये बात तुम में से बहुत से बच्चे जानते होंगे पहले से, जो नहीं जानते हो आपके आज के बाद में हमेशा ध्यान रखेंगे। ये present perfect tense, past plus present, ठीक। और हमने यहाँ पर नेवर लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया नेवर। तो नेवर लिखने का मतलब है कि पास्ट भी नेगेटिव हो गया, प्रेजेंट भी नेगेटिव हो गया। तो इसका मतलब he has never been on a plane का मतलब वो कभी किसी प्लेन में नहीं गया, ना पास्ट में कभी ना प्रेजेंट में। लेकिन ध्यान से देखो, प्रेजेंट में तो वो प्लेन में ही होगा, तभी तो उसको फेलो पैसेंजर कहा जा रहा है। तो अगर उसको फेलो पैसेंजर कहा जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि इस समय वो प्लेन में, लेकिन प्रेजेंट में वो प्लेन में है, तभी वो फेलो पैसेंजर है, ठीक है। और वो पहली बार प्लेन में, इसलिए वो नर्वस है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो पर्सन अभी प्लेन में है, ये आज से पहले कभी प्लेन में नहीं आया होगा। तो ये एक्शन केवल पास्ट के लिए नेगेटिव है, प्रेजेंट में ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है। प्रेजेंट में ये पॉजिटिव हो गया, प्रेजेंट में तो अभी प्लेन में ही होगा इस समय। तो अगर प्रेजेंट में ये प्लेन में होगा तो ये केवल पास्ट के लिए नेगेटिव है, प्लेन, प्रेजेंट के लिए नेगेटिव नहीं है। तो नेवर के साथ बिफोर लिखो, तो इसको ऐसे लिखो, my fellow passenger is a bit nervous because he has never been on a plane before, या he has never before been on a plane. ये आंसर हो गया। तो my fellow passenger is a bit nervous as he has never before been on a plane. Next में जाओ, I have never before visited Agra. तो नेवर बिफोर का मतलब ये है कि पास्ट नेगेटिव है, प्रेजेंट पॉजिटिव है। नेवर बिफोर का मतलब ये मानना पड़ेगा कि मैंने पहले कभी आगरा को विजिट नहीं किया। तो इसका मतलब आपको ये मानना पड़ेगा but now I have visited Agra, लेकिन अब मैंने आगरा विजिट कर लिया। तो मान लो कोई ऐसा पर्सन है जो आगरा में आया है पहली बार और वो ये बताना चाहता है कि आज से पहले वो कभी आगरा नहीं आया, तो वो ऐसे बताएगा I have never before visited Agra but now I have visited, लेकिन अब मैंने विजिट कर लिया। ये यहाँ पे अंडरस्टूड मीनिंग होगा। लेकिन ध्यान से देखो, ये मीनिंग आप जस्टिफाई नहीं कर पाओगे क्योंकि अभी लिखा हुआ है I shall visit Agra next month, ये अगले महीने आगरा जाएगा। तो इसका मतलब अभी ये प्रेजेंट में भी आगरा को विजिट नहीं कर पाया। तो अगर ये प्रेजेंट में भी आगरा को विजिट नहीं कर पाया तो प्रेजेंट भी नेगेटिव है, ठीक है। तो पास्ट भी नेगेटिव है, प्रेजेंट भी नेगेटिव है, तो बिफोर मत लिखो। तो ऐसे लिखो I have never visited Agra, ठीक है, I have never visited Agra. तो पास्ट भी नेगेटिव हो गया, प्रेजेंट भी नेगेटिव हो गया। ना तो मैंने आगरा कभी पास्ट में विजिट किया, ना प्रेजेंट में विजिट किया, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और जब हम नेवर बिफोर लिख देते हैं तो यहाँ पर अंडरस्टूड मीनिंग क्या होता है, my fellow passenger is a bit nervous as he has never before been on a plane. तो इसका अंडरस्टूड मीनिंग हो गया but now he is, but but now he is, लेकिन अब वो प्लेन में ही है। तो कोई भी सेंटेंस जो होता है ना, जब हम उसको अप्रोच करते हैं, चाहे लिखते समय, चाहे पढ़ते समय, चाहे बोलते समय, तो हमें उसके मीनिंग पे भी ध्यान देना चाहिए कि ये जो हमने वर्ड्स यूज़ किए हैं सेंटेंस में, ये क्या मीनिंग कन्वे कर रहे होंगे, और उसके बाद जो मीनिंग एक जनरल या ओवरऑल मीनिंग उस सेंटेंस का बन रहा होगा, क्या वो लॉजिकल है, क्या वो ऐसा तो नहीं कि ट्रुथ को काउंटर कर रहा हो, कि वो फैक्ट को ही काउंटर कर रहा हो, नॉनसेंस मीनिंग कन्वे कर रहा हो। तो ये हमें ध्यान देना पड़ेगा। अब जल्दी से एक बार कमेंट करके सारे बच्चे ये बताएँ कि ये जो दो सेंटेंस मैंने समझाए हैं कि एक में प्रेजेंट परफेक्ट के साथ में बिफोर लिखा था वो गलत हो गया, एक में नहीं लिखा था वो भी गलत हो गया। तो अब ये समझ में आ गया, तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करूं। ये दोनों समझ में आ गए हों बच्चों तो एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएं। चलो बढ़िया, समझ में आ गया। कुल मिला के बात है कि ये तुम्हें समझ में आ गया कि यहाँ पर हमने नेवर के साथ बिफोर क्यों लिखा और यहाँ पर नेवर के साथ बिफोर क्यों हटा दिया। ओके, तो इन अ नटसेल ये ध्यान रखना है कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो होता है वो पास्ट और प्रेजेंट दोनों टाइम को रेफर करता है। अगर हम उसमें नेवर लिख देंगे तो पास्ट टाइम भी नेगेटिव हो जाएगा, प्रेजेंट टाइम भी नेगेटिव हो जाएगा। तो अगर दोनों ही टाइम नेगेटिव हो किसी एक्शन के लिए तो आप उसको नेवर के साथ लिख दो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को। लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिनमें केवल पास्ट नेगेटिव होता है, प्रेजेंट नेगेटिव नहीं होता, पॉजिटिव होता है। कोई ऐसा एक्शन जो पास्ट में कभी नहीं हुआ लेकिन प्रेजेंट में हो चुका होता है, तो उसमें आप नेवर के साथ बिफोर जरूर लिखें। I have never before told you this thing, मैंने पहले कभी तुम्हें ये बात नहीं बताई, बट नाउ आई हैव, लेकिन अब मैंने ये बात तुम्हें बता दी है। ठीक है, चलो सबको समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखो। अब ये नेक्स्ट टू क्वेश्चंस है ना बच्चे, इन्हें एक बार पढ़ो और बताओ इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, सोच समझ कर दोनों क्वेश्चन पढ़िए। ठीक है, he often visits the house that he lived in his childhood, these problems must be done away with without delay. बताओ दोनों सही है दोनों गलत? अगर ये दो सेंटेंस तुम्हें बोलने हो, लिखने हो या पढ़ने हो, ठीक है, तो तुम्हें क्या लगेगा कि इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है? सारे बच्चे बताएं। बिल्कुल समझ में आएगा बेटा, ज़रूर समझ में आएगा अगर हम मेहनत से और ईमानदारी से पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे और हमारा फोकस केवल और केवल लर्निंग होगी और कोई साइमा बातें नहीं, तो हम सीखेंगे। दिक्कत तब होती है जब हम पढ़ाई को जानबूझ के डाइल्यूट कर लेते हैं। ठीक है, अगर कंसंट्रेशन अच्छा होगा, वो चाहे किसी भी चीज़ में हो बच्चे, पढ़ते समय अगर हम केवल और केवल पढ़ाई की बातें करेंगे तो पढ़ाई लिखाई हमेशा अच्छी ही होती है। पढ़ाई लिखाई में गड़बड़ तभी शुरू होती है जब हम पढ़ाई लिखाई को कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं। ठीक है, अब जैसे आजकल नया समय आ गया, नया ज़माना आ गया, आप लोग जानते हैं, ठीक है, ऑनलाइन में खास करके ज़्यादा ही ज़्यादा नया ज़माना आ गया। ठीक, तो आजकल बच्चों को क्या रहता है कि सीख तो जाएं लेकिन मेहनत ना करें।
सीख तो जाएं लेकिन दिमाग ना लगाना पड़े। सर जी कोई पीडीएफ दे दें हमें, हम रट मारें, सर जी कोई ट्रिक बता दें हमें, सर जी कोई रूल बता दें हमें, ठीक है, तो हम पढ़ लेंगे। दिमाग लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, नोट्स लग, बनाने पड़ेंगे तो हम नहीं पढ़ पाएंगे। तो भाई नहीं पढ़ पाओगे तो नहीं पढ़ पाओ, ठीक है। या दूसरा एक और बीमारी आजकल चली है बच्चों में, टीचर्स में भी। टीचर्स में देखो सर हैं, मैडम लोग हैं, ठीक है, पढ़ाते हैं, पढ़ाने के साथ साथ में दूसरी वजह से भी बहुत फेमस होते हैं। दुनिया की जुकराई करना, शायरी मारना, ठीक है, चुटकुले सुनाना, ठीक है, अंट संट बातें करना, तो उसमें क्या होता है, पढ़ाई लिखाई डाइल्यूट हो जाती है, ठीक है। पढ़ाई लिखाई जो होती है वो डाइल्यूट हो जाती है कि जब आप दूसरे एलिमेंट्स पढ़ाई लिखाई में डाल दोगे, पढ़ाई लिखाई के लिए तो फोकस और कंसंट्रेशन एकदम सुपर होना चाहिए, ध्यान पढ़ाई लिखाई के अलावा कहीं और हो ही ना, इधर उधर ध्यान जाए ना, तब धीरे धीरे सुधार होता है। लेकिन बच्चों की डिमांड होती है और टीचर्स कई बार उस डिमांड को पूरा करने के चक्कर में अपना भी नुकसान करते हैं और बच्चे का तो ज़बरदस्त नुकसान कर देते हैं। पढ़ाई के बीच में दुनिया भर की चीज़ें डाले बैठे, बेमतलब की मोटिवेशन वाली बातें, बेमतलब माँ बाप की बातें, हर बात, हर लेक्चर में माँ बाप की बात करनी है, माँ बाप के सपने, माँ बाप के सपने, माँ बाप के सपने। अरे इतना तो उस बच्चे को उसके माँ बाप की चिंता नहीं है जितना टीचर को चिंता है। तो ये बेमतलब की चीज़ है, केवल बेवकूफ़ बनाने के लिए बच्चे का जो लोग यूज़ करते हैं, ये पढ़ाई लिखाई को डाइल्यूट कर देती है। तो अगर हम उन चीज़ों से दूर रहेंगे और हमें पता है कि भैया माँ बाप जिसकी जिम्मेदारी है वो अपने आप देखे जाके, हमें क्या लेन देना, तो अगर हम केवल पढ़ाई की बात कर लें तो वो धीरे धीरे समझदार बनेगा, सेंसुअल बनेगा और वो अपनी भी चिंता कर लेगा, अपने माँ बाप की भी चिंता कर लेगा। ये कहानी है। <laughs> ठीक है, तो बस यही है। चलो ये दो क्वेश्चंस बताए तो क्या लग रहा है, पहले वाला सही है दूसरा वाला गलत है। बढ़िया, मतलब तुम्हें ये लग रहा है कि पहले वाला सही है दूसरा वाला गलत है। चलो पहले मैं आंसर बता देता हूँ फिर समझाऊंगा। ये वाला सही है, ये वाला गलत है। बताओ समझ में आया किसी को? क्या किसी को ये सम... हाँ बेटा इस बैच का टाइम यही रहेगा, इस बैच का टाइम यही रहेगा, ठीक, जब तक मेरा बैच को टाइम चेंज करने का मन ना कर जाए। करेगा नहीं वैसे टाइम, मेरा मन नहीं करेगा टाइम चेंज करने का, ठीक है, तो <laughs> यही टाइम रहेगा, डरो मत। क्वेश्चन देखो, तो मैंने आपसे कहा कि भाई ये वाला जो सेंटेंस हमने लिखा है ये सही है, वो वाला गलत है। अब होता क्या है कि जब हम देख कर चीज़ों को पता करने की कोशिश करते हैं सही है गलत है, तब गड़बड़ होती है। देख कर नहीं, समझ कर तब पता करना चाहिए कि सही है गलत है। सेंटेंस को देख कर थोड़ी पता किया जाता है। अभी क्या रहता है, हमारा बहुत सा बच्चा होता है वो सेंटेंस को देख कर या बोल कर पता करता है कि ये सेंटेंस सही है गलत है। देखने में जहाँ उसे गड़बड़ लगा तो बता देगा ये गलत है, ठीक है। बोलने में जहाँ पर उसको थोड़ा अटपटा लगा वहीं वो बोल देगा ये गलत है। नहीं, ये तकनीक सही नहीं है। हमें अपनी नॉलेज को इस तरीके से करना है अपडेट, ठीक है, कि हम सेंटेंस को समझ कर अप्रोच करें, समझ कर पता लगाएँ सही है गलत है। लेकिन अब सोचने वाली बात है कि हम समझ कर पता लगाएँगे कैसे, जब हमें पहले से कुछ आता जाता हो तब तो हम समझने की कोशिश करें। हमें कुछ रूल एक्सेप्शन के अलावा और फिक्स्ड प्रेपोजिशन के अलावा कुछ आता ही नहीं है, जो भी है सो फिक्स्ड वाला है सब हमारे पास, तो हम भी फिक्स्ड हो गए। तो फिक्स्ड वाली चीज़ गड़बड़ करती है। अब देखो मैं आपको समझाता हूँ, देखने में इसमें कोई बड़ी बात नहीं है अगर किसी ने कहा कि पहले वाला सही लग रहा है दूसरे वाला गलत लग रहा है, किसी को भी ऐसा ही लगेगा। बट तुम मेरे स्टूडेंट हो तो थोड़ी तो मेरी लाज रखनी पड़ेगी, ठीक है, थोड़ी तो अप्रोच दूसरों से बेहतर रखनी पड़ेगी। पहले वाला, पहले मैं दूसरा समझा देता हूँ कि दूसरा वाला सही क्यों है, क्योंकि कई बच्चों को नहीं गलत लगता है, उनको लगता है विद भी लिख दिया विदाउट भी लिख दिया, दोनों लिख दिया, ऐसा क्यों, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ दोनों क्यों लिख दिया। देखिए ये जो सेंटेंस है ना हमारा, इसको समझ ले सही क्यों है, नहीं तो बच्चे इसको जैसे तुमने गलत समझ लिया, बहुत से लोग गलत समझ लेते हैं। ये must be done away with, ठीक है, ये पैसिव वर्ब है, ठीक है। दीज प्रॉब्लम्स इस वर्ब का पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट है, ठीक। विदाउट डिले ये प्रेपोजिशनल फ्रेज है, ठीक है, ये समझ में आया। तो ये जो सेंटेंस है इसके तीन पार्ट है बड़े। एक पार्ट है दीज प्रॉब्लम्स जो कि इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है, एक है must be done away with जो कि पैसिव वर्ब है, ये वर्ब है पैसिव फॉर्म में, ठीक है। और विदाउट डिले में विदाउट प्रेपोजिशन है, डिले जो है वो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। इस विदाउट को हमने यूज किया डिले के लिए, और ये विद जो यूज है वो डू, इस डू वर्ब के लिए। अब कोई बच्चा सोचेगा ये है क्या डू अवे विद, तो ये एक्चुअली बच्चे एक फ्रेज है, फ्रेजल वर्ब है, ठीक है। डू अवे विद का मतलब होता है, डू अवे विद का मतलब होता है किसी चीज को टैकल करना, उसको कंप्लीट करना, उसको टर्मिनेट करना। Do away with it, do with it का मतलब उसको निपटाना, खत्म करना, ये हो गया। तो ये डू अवे विद एक्चुअली हमारी वर्ब होती है जिसको हमने यहाँ पे पैसिव वॉइस में लिख रखा है। अब इसको आप ऐसा समझना, जैसे अगर हम इसको एक्टिव बनाएं, एक बात तो हमारे सारे बच्चे ही जानते होंगे कि कोई भी वर्ब, एक बार मैं एक छोटा सा पॉइंट तुम लोगों से पूछ रहा हूँ, मुझे बताना कमेंट करके, सारे लोग बताएंगे कि अगर कोई वर्ब एक्टिव है तो क्या उसका पैसिव बन जाएगा?
ठीक है, अगर कोई वर्ब एक्टिव है तो क्या उसका पैसिव बन जाएगा, और अगर कोई वर्ब पैसिव है तो क्या उसका एक्टिव हमेशा बन जाएगा, हमें ये बताना है। चलो बताओ तो भाई एक बार, कोई भी वर्ब जो है एक्टिव, क्या उसका हमेशा पैसिव बन जाएगा, और कोई भी वर्ब जो पैसिव है क्या उसका हमेशा एक्टिव बन जाएगा? बताओ सभी लोग। पता है क्या है, कोई वर्ब अगर पैसिव है तो उसका तो एक्टिव बन जाएगा, ठीक है, लेकिन कोई वर्ब एक्टिव है उसका पैसिव बनेगा नहीं बनेगा ये डिपेंड करता है बहुत सी बातों पर। कहने का मतलब ये है कि कोई वर्ब एक्टिव है तो उसका पैसिव बनेगा ये जरूरी नहीं है। बहुत सी वर्ब्स ऐसी होती हैं जो इंट्रांसिटिव होती हैं तो उनका पैसिव नहीं बनता। बहुत सी वर्ब्स ऐसी होती हैं जो ट्रांसिटिव होती हैं लेकिन फिर भी किन्हीं कारणों से उनका पैसिव नहीं बनता, ठीक। लेकिन अगर कोई वर्ब पैसिव है तो फिर उसका एक्टिव बनेगा ही बनेगा। ऐसा क्यों होता है कि भाई अगर किसी वर्ब का पैसिव से एक्टिव बन जाएगा हमेशा तो फिर एक्टिव से पैसिव हमेशा क्यों नहीं बनता? तो इसके पीछे वजह ये होती है बच्चे कि जो एक्टिव फॉर्म है वो डिफ़ॉल्ट वॉइस होती है। किसी भी वर्ब की डिफ़ॉल्ट वॉइस जो होती है वो एक्टिव होती है। पैसिव डिफ़ॉल्ट वॉइस नहीं होती, पैसिव हमेशा वर्ब को बनाया जाता है, ठीक है। तो अगर किसी भी वर्ब को पैसिव हमेशा बनाया ही जाता है, डिफ़ॉल्ट वॉइस पैसिव होती ही नहीं है, तो अगर किसी को पैसिव बनाया गया तो फिर उसको एक्टिव भी बनाया जा सकता है। तो इस वजह से कोई भी वर्ब अगर पैसिव है तो उसका तो एक्टिव हम बना ही लेते हैं हमेशा लगभग, ठीक है। लेकिन कोई एक्टिव है तो उसका पैसिव बनेगा नहीं बनेगा डिपेंड करता है बहुत से सिचुएशंस पर, ठीक। मतलब ये कोई गारंटी नहीं है कि कोई वर्ब एक्टिव वॉइस में तो उसका पैसिव बन जाएगा, बट ये गारंटी है कि पैसिव है तो एक्टिव बन जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे वर्ब हमने पैसिव वॉइस में लिखी है, तो अगर ये पैसिव वॉइस में लिखी है तो हम इसका एक्टिव बना सकते हैं। आ जाइए इसका एक्टिव बना लेते हैं। एक्टिव बनाएंगे तो हमें इस वर्ब का सब जो डूअर है वो इसके साथ सब्जेक्ट बना के लिखना पड़ेगा। डूअर फिलहाल में यहाँ पे लिखा नहीं है, तो कोई भी मान लो, अपनी तरफ से कुछ भी मान लो, वी लिख देते हैं। मान लो हमने वी मान लिया, हमने वी लिख दिया, वी। अब वी लिख दिया, अब इस वर्ब को हमें लिखना पड़ेगा एक्टिव फॉर्म में। तो ये must be done away with जो हमने लिखा है ना पैसिव में, इसको एक्टिव बनाओगे तो हो जाएगा मस्ट डू अवे विद, तो ये वर्ब एक्टिव हो गई, ठीक। अब जब ये वर्ब एक्टिव हो जाएगी तो जो पैसिव फॉर्म में इसका सब्जेक्ट है वो एक्टिव फॉर्म में इसका ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा दीज प्रॉब्लम्स। देखो जिस तरीके से एक्टिव फॉर्म में जो वर्ब का ऑब्जेक्ट होता है वो पैसिव फॉर्म में उसका सब्जेक्ट बन जाता है, उसी तरीके से पैसिव फॉर्म में जो वर्ब का सब्जेक्ट होता है वो एक्टिव फॉर्म में उसका ऑब्जेक्ट बन जाता है, वाइस वर्सा हो गया। तो जब हम इस वर्ब को पैसिव से एक्टिव बनाएंगे तो इसका सब्जेक्ट इसका ऑब्जेक्ट बन जाएगा। और ये जो विदाउट डिले हमारी प्रेपोजिशनल फ्रेज है ये एज इट इज अपनी जगह पे लिखी रहेगी, क्योंकि एडवर्ब का काम कर रही है।
तो ये यहीं लिखी रहेगी। अब जब हम इस वर्ब को एक्टिव फॉर्म में लिख देंगे तो मुझे लगता है कि किसी भी बच्चे को ये नहीं लगेगा कि गलत लिखा हुआ है। देखो वी सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, मस्ट do away with हमारी वर्ब हो गई, ठीक है, ये हमारी वर्ब हो गई एक्टिव वॉइस में। Do away with एक फ्रेजल वर्ब होती है, वहाँ पे उसका मीनिंग लिखा हुआ ध्यान रखना। तो मस्ट do away with हमारी वर्ब हो गई पैसिव वॉइस में, these problems इसका ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक है। विदाउट डिले प्रेपोजिशनल फ्रेज हो गई जो हाउ का रिप्लाई या व्हेन का रिप्लाई है, एडवर्ब फ्रेज है, मतलब प्रेपोजिशनल फ्रेज है जो एडवर्ब का काम कर रही है। तो अगर ये सही है we must do away with these problems, तो वो भी सही है। उसमें हमने क्या किया है कि जो these problems object है इसको सब्जेक्ट बनाया, must do away with verb का हमने पैसिव बनाया तो must be done away with हो गया, और जो ऑब्जेक्ट था वो जाके सब्जेक्ट बन गया। तो ये जो प्रेपोजिशनल फ्रेज थी विदाउट डिले वो वर्ब फ्रेज के पास आ गई खिसक के। तो हमने विद और विदाउट एक साथ देखे, हम कंफ्यूज हो गए, हमने सोचा ये विद भी लिख दिया विदाउट भी लिख दिया, दोनों एक साथ लिख दिया तो गलत हो गया। ये गलत नहीं है, ये सही है, समझने का फेयर है। तो कुल मिला के ये सेंटेंस सही है, अब आप समझ गए होगे। मीनिंग क्या है वो नीचे लिखा हुआ है, जो यह मीनिंग है वही वो मीनिंग है, ठीक है। एक्टिव पैसिव चेंज करने से मीनिंग नहीं बदलता, मीनिंग सेम रहता है। तो अगर मान लो आपको यहाँ पर मीनिंग समझने में दिक्कत हो रही थी कि सेंटेंस का मीनिंग क्या है, तो जो यहाँ पे लिखा समझ लो ये मीनिंग है, we must do away with these problems without delay, बिना डिले किए अब हमें इन समस्याओं को ख़त्म करना चाहिए। We must do away with these problems, कि इन समस्याओं को अब हमें तुरंत ही ख़त्म करना चाहिए बिना देर किए। विदाउट डिले का मतलब बिना देर किए, ठीक। तो ये सही है। अब उस पर जाते हैं। अब हमें समझना कि भाई वो क्यों गलत है। चलो ये तो सही है, समझ में आ गया, वो क्यों गलत है, उसके साथ क्या समस्या है, तो आ जाओ उसका मैं समझाता हूँ क्या समस्या है कि वो गलत क्यों है। देखो बच्चे, इसके साथ पता है क्या समस्या मैं बताऊँ आपको। इसके साथ समस्या बच्चे ये है कि जो हमने सेंटेंस लिखा है he often visits the house that he lived in his childhood, ठीक है, ये एक रिलेटिव क्लॉज है, ठीक है। एक काम करते हैं, ऐसे नहीं ऐसे लिखते हैं, ये एक रिलेटिव क्लॉज है, रिलेटिव क्लॉज। इसमें जो कनेक्टिंग वर्ड दैट है ना, ये ये रिलेटिव प्रोनाउन है जिसका एंटीसीडेंट द हाउस है, हाउस के लिए लिखा गया है। और he often visits the house हमारी मेन क्लॉज है, he often visits the house ये हमारी मेन क्लॉज है, ठीक, ये है मेन क्लॉज। इस मेन क्लॉज का सब्जेक्ट ही है, ठीक है। ऑफन विजिट्स द हाउस ये उसका प्रेडिकेट है। प्रेडिकेट जो है उसमें often adverb of indefinite frequency है, विजिट्स हमारी वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब, द हाउस उसका ऑब्जेक्ट है। तो ये तो हो गई हमारी मेन क्लॉज, इसको हम साइड कर देते हैं क्योंकि इसमें कोई करेक्शन करना नहीं है, वो सही है। जो प्रॉब्लम है वो है रिलेटिव क्लॉज के साथ। अब रिलेटिव क्लॉज के साथ क्या प्रॉब्लम है आ जाओ ये समझते हैं। देखो ये जो हमने लिव्ड वर्ब लिखी है, ये वर्ब है इंट्रांसिटिव, ही जो है वो इस वर्ब का सब्जेक्ट है, और ये जो दैट हमने रिलेटिव प्रोनाउन लिखा है, तो रिलेटिव प्रोनाउन एक ऐसा वर्ड होता है जो कनेक्टिंग वर्ड का काम भी करता है और प्रोनाउन का भी काम करता है। तो relative pronoun basically dual role में होते हैं, they are connectors as well as pronouns. तो कनेक्ट कनेक्टर होने के नाते वो दो फ्रेजेस को, दो क्लॉजेस को जोड़ते हैं, और प्रोनाउन के रोल में वो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का काम करता है। तो अब हमें पता है ये जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन है सब्जेक्ट तो हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता सब्जेक्ट? क्योंकि यहाँ पर लिव्ड वर्ब का सब्जेक्ट ही है, तो ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन जो है वो ऑब्जेक्ट ही होगा। अब ऑब्जेक्ट किसका होता है? या तो वर्ब का होता है या प्रेपोजिशन का होता है। तो हमें समझना है कि ये जो लिव्ड वर्ब है, क्या दैट इज लिव्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट है? तो आंसर है नहीं, लिव वर्ब का ये ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि लिव वर्ब इंट्रांसिटिव है, ठीक है। और ये जो दैट है ये किसके लिए यूज हुआ है? हाउस के लिए यूज हुआ। दैट जो हमने प्रोनाउन यूज किया बच्चे, दैट प्रोनाउन हाउस के लिए यूज किया, तो हाउस जो है वो लिव वर्ब का ऑब्जेक्ट हो भी नहीं सकता। क्यों? क्यों नहीं हो सकता? समझना क्यों नहीं हो सकता ये मैं समझा देता हूँ। देखो हमने लिखा he lived, he lived, he lived the house, तो अपने आप देखो he lived the house sentence गलत है, अपने आप समझ जाओगे गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये जो लिव वर्ब है ना, ये इंट्रांसिटिव वर्ब है, इसका तो ऑब्जेक्ट आ नहीं सकता। ही सब्जेक्ट तो आ जाएगा बट ऑब्जेक्ट इसका नहीं आएगा। तो ये ऑब्जेक्ट हाउस किसका बनेगा? किसी न किसी प्रेपोजिशन का। अगर वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। अब यहाँ पे सारे बच्चों को ध्यान ये रखना है कि जो हाउस है ना वो एक स्ट्रक्चर है, एक एरिया है, तो उसके लिए हम प्रेपोजिशन लिखेंगे इन। तो यहाँ पे हमें प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी in, he lived in the house, ठीक है। तो जब हमें पता है कि लिव वर्ब इंट्रांसिटिव है, तो ये जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन हमने हाउस के लिए यूज किया वो लिव वर्ब का ऑब्जेक्ट बन नहीं सकता, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा किसी प्रेपोजिशन का। अब हमें पता है कि जब हम हाउस को रिलेट करेंगे लिव वर्ब से तो इन प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी। तो ध्यान से देखें यहाँ पर इन प्रेपोजिशन लिखी हुई भी है, लेकिन ये अगर हम इस इन प्रेपोजिशन को ये मान लेंगे कि ये जो दैट है वो इस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, तो फिर ये हिज चाइल्डहुड नाउन किसका ऑब्जेक्ट है? तो ये जो चाइल्डहुड है, ठीक है, इसके साथ भी प्रेपोजिशन इन यूज होगी। अब अगर हम इस इन प्रेपोजिशन को हिज चाइल्डहुड प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट मान लें, ठीक है, तो फिर ये दैट किसका ऑब्जेक्ट है? और अगर हम मान लें कि दैट जो है वो इस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, तो फिर हिज चाइल्डहुड किसका ऑब्जेक्ट है? तो कहने का मतलब ये है कि ये सेंटेंस है गड़बड़, ठीक। अब इसको सही कैसे करना है? तो सही ऐसे कर लो कि एक इन और लिख दो। अब ये जो हमने इन लिखा है, हम मान लेंगे कि दैट रिलेटिव प्रोनाउन इस इन का ऑब्जेक्ट है और हिज चाइल्डहुड उस इन का ऑब्जेक्ट है, तो सेंटेंस हमारा क्या बनेगा? He often visits the house that he lived in in his childhood.
अब यहाँ पे कोई बच्चा ये सोच सकता है कि अगर ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन जो है वो इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, तब तो हमें इन प्रेपोजिशन को दैट से पहले लिखना चाहिए था, हमने बाद में क्यों लिखा? तो उसका रीज़न मैं बताता हूँ। होता है क्या बच्चे कि दैट रिलेटिव प्रोनाउन अगर कभी किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो तो वो प्रेपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के एंड में यूज होती है, पहले नहीं यूज होती है। ठीक है, दैट रिलेटिव प्रोनाउन हमेशा अपने एंटीसीडेंट के साथ लिखा जाता है। तो अगर कभी ऐसा होता है कि जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन है वो हमारी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है, तो हम प्रेपोजिशन को बाद में शिफ्ट करके लिखते हैं सेंटेंस में, रिलेटिव क्लॉज के बाद में लिखते हैं। ठीक, तो ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है, that he lived in his childhood, that he lived in in his childhood, ये हमारा करेक्शन हो गया। अब एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएँ कितने बच्चों को बात जो मैंने समझाई है समझ में आई। हाँ ना से काम चल जाएगा, बस हाँ ना बता दीजिए कितने बच्चों को ये बात समझ में आ गई है जो मैंने समझाई है। टेढ़ी लग रही होगी थोड़ी सी, कोई नहीं, ये चीज़ें हम आगे भी पढ़ेंगे, बट ये जो क्लास है इसके थ्रू मैं बस आपको ये समझाना चाहता हूँ कि हमें इस लेवल से चीज़ों को सीखना है, ये हमारा स्तर होना चाहिए, चीज़ों को हमें ऐसे सीखना समझना, इसके लिए हमें तैयार रहना है। कई बार बच्चा तैयार नहीं होता मेंटली इन चीज़ों को समझने के लिए, फिर उसको आप अच्छी चीज़ समझा दो लेकिन वो समझ नहीं पाता, आपका पढ़ाना बेकार गया। ठीक, तो मैं आपको पहले से मेंटली प्रिपेयर कर देना चाहता हूँ कि आप इस तरीके के लिए पहले से प्रिपेयर्ड रहें, रेडी रहें कि इस तरीके की चीज़ें आपको सीखनी है। ठीक, चलो बाकी इस वाले पॉइंट को, ये जो मैंने आपको पॉइंट समझाया ना, इसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ एक दो एग्जाम्पल्स की मदद से। देखिए हमने एक एग्जाम्पल लिखा, I know the man whom whom you whom you were whom you were running there. ये जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, ठीक है, एक और लिख देता हूँ।
This box is the reason that they killed each other. ठीक है, अब ये दो क्वेश्चन देखें सारे बच्चे। जैसे हमने लिखा this box is the reason that they killed each other, ठीक, और दूसरा हमने लिखा I know the man whom you were running there. अब हमें ये समझना है कि दोनों लिखे गए सेंटेंसेस सही हैं गलत हैं। हो सकता है ये हमें पढ़ने में बोलने में सही लग रहे हो, लेकिन ये सही है नहीं। ठीक, अब ये क्यों नहीं सही है, इसके लिए थोड़ा सा हमें इन सेंटेंसेस को एनालिसिस करना पड़ेगा डिटेल में। देखिए ये जो whom you were running there हमने लिखा है, ठीक है, ये हमारी रिलेटिव क्लॉज है, ये होम रिलेटिव प्रोनाउन है जो मैन के लिए यूज किया गया, मैन इसका एंटीसेडेंट है, रिलेटिव प्रोनाउन है। इस रिलेटिव क्लॉज का सब्जेक्ट यू है, इसकी वर्ब है वर रनिंग, ठीक, और देयर जो है वो एडवर्ब ऑफ टाइम प्लेस है, और ये जो होम है ये प्रोनाउन है। अब हमें पता है कि नाउन प्रोनाउन तो सेंटेंस में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होते हैं, होम फलान में ऑब्जेक्ट होता है, हु सब्जेक्ट होता है, होम ऑब्जेक्ट होता है, तो ये होम ऑब्जेक्ट है। तो अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ये किसी ना किसी वर्ब का या किसी ना किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा। अब ध्यान से देखिए इस रिलेटिव क्लॉज में, क्योंकि होम जो है वो रिलेटिव क्लॉज का प्रोनाउन है, तो ये अगर सब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट है जो भी है, ये रिलेटिव क्लॉज की वर्ब और रिलेटिव क्लॉज के प्रेपोजिशंस का ही होगा। तो रिलेटिव क्लॉज में जो हमने वर्ब लिखी है वर रनिंग, तो वर रनिंग वर्ब तो इंट्रांसिटिव है, रन वर्ब हालांकि ट्रांसिटिव होती है, लेकिन रन का मतलब अगर ऑपरेट करना हो, ठीक है, जैसे हमने कहा ही रन्स अ शॉप, तो ये रन वर्ब यहाँ पे ट्रांसिटिव है, ठीक है, ही रन्स कंप्यूटर या ही रन्स मशीन, ऐसे तो मतलब ऑपरेट करना अगर इसका मतलब हो तो ये ट्रांसिटिव होती है। लेकिन हमें पता है कि रन वर्ब का ऑब्जेक्ट पर्सन नहीं हो सकता, तो ये जो हमने वर्ब यूज की है वॉज रनिंग, ये वर्ब होम तो इसका ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता। तो अगर होम इसका ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता वर्ब का, तो फिर ये किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा, क्योंकि नाउन प्रोनाउन जो होते हैं वो या तो वर्ब के या प्रेपोजिशन के ही ऑब्जेक्ट होते हैं। तो अगर ये वर्ब का नहीं है तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा, तो अगर ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है तो वो प्रेपोजिशन है कहाँ, नहीं है ना प्रेपोजिशन कहीं लिखे, तो वो प्रेपोजिशन हम लिखें। अब हम कौन सी प्रेपोजिशन लिखें हमें समझना है, तो एक काम करके देख लेते हैं। जैसे हमारी रिलेटिव क्लॉज है ना, लाओ इसको थोड़ा सा असर्टिव फॉर्म में लिखते हैं। हम ऐसे लिखते हैं यू वर रनिंग, ठीक है, और ये जो द मैन है ये होम मैन के लिए यूज किया गया, तो हम द मैन को यहाँ लिख देते हैं, you were running the man. तो जब हम इसे ऐसे लिखेंगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा कि ये सेंटेंस गलत लिखा हुआ है। क्यों गलत लिखा हुआ है? क्योंकि यू सब्जेक्ट है, वर रनिंग वर्ब का सही है, लेकिन द मैन जो है वो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता, तो हमें प्रेपोजिशन लिखनी पड़ेगी। अब हम कौन सी प्रेपोजिशन लिखें? विद लिख दो, आफ्टर लिख दो। मान लो ये लिख दो you were running after the man, तुम उस आदमी के पीछे दौड़ रहे थे। मान लो कोई आदमी दौड़ रहा है और पीछे से लोग उसको पकड़ना चाह रहे हैं, वो उसके पीछे पीछे दौड़ रहे हैं, तो आफ्टर लिख सकते हो या आप विद लिख सकते हो। मान लो दो लोग हैं अपना सुबह सुबह वॉकिंग करने गए, एक साथ में दौड़ लगा रहे हैं, तो आप विद लिख सकते हो, you were running with the man, ठीक। तो विद लिख दो, आफ्टर लिख दो, अपने लॉजिक के हिसाब से जो चाहे लिख दो। मान लो हमने विद लिख दिया, you were running with the man, तो यहाँ पे हमने क्या किया, मैन को विद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना दिया। तो ये जो विद प्रेपोजिशन हमने यहाँ पे लिखी है जिसका मैन को ऑब्जेक्ट बनाया है, तो उसी प्रेपोजिशन को हमें इस होम को भी ऑब्जेक्ट बना के लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये होम भी मैन को रिप्रेजेंट करा है, किसी और को नहीं। अब दैट जो रिलेटिव प्रोनाउन होता है वो अगर किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है तो वो प्रेपोजिशन हमेशा रिलेटिव क्लॉज में बाद में यूज होती है। बाकी जो रिलेटिव प्रोनाउंस होते हैं जैसे होम है, विच है, तो इनके पहले भी प्रेपोजिशन लिखी जा सकती है। तो इस विद को या तो आप होम से पहले लिख दो, I know the man with whom you were running, या तो ऐसे लिख दो, ठीक है, और नहीं तो बाद में लिख दो, यहाँ लिख दो I know the man whom you were running with there, तो ये सही हो गया। तो या तो लिख दो with whom you were running या लिख दो whom you were running with. अब नेक्स्ट में आ जाओ, नेक्स्ट सेंटेंस हमने लिखा this box is the reason that they killed each other, ठीक। तो हमने लिखा this box is the reason that they killed each other, तो जो that they killed each other हमने लिखा ना बच्चे, ये हमारी रिलेटिव क्लॉज है, ठीक। इस रिलेटिव क्लॉज में वर्ब हमने यूज किया है किल्ड, इस वर्ब का सब्जेक्ट है दे, ऑब्जेक्ट है each other, they killed each other, उन्होंने एक दूसरे को मार डाला, ठीक है। अभी जो दैट हमने लिखा है ये रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है वो भी अपने रिलेटिव क्लॉज में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का काम करता है। अब ये सब्जेक्ट तो हो नहीं सकता क्योंकि सब्जेक्ट दे लिखा हुआ है, तो ये ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। और ये दैट किसे रेफर कर रहा है, रीजन को, तो ये ऑब्जेक्ट किसका होगा, किल्ड वर्ब का नहीं, रीजन को तो किल नहीं किया जाता है, किल तो पर्सन को किया जाता है। तो अगर हम ये मान लें कि जो दैट है, जो रीजन के लिए यूज हुआ प्रोनाउन है, वो इस किल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट है, तो ये दो वजह से गलत हो जाएगा। एक वजह कि किल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट ऑलरेडी ईच अदर लिखा हुआ है, दूसरी वजह कि जो दैट है वो किसे रेफर कर रहा है, रीजन को। रीजन को किल भी नहीं किया जाता, किल किया जाता है पर्सन को, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो कहने का मतलब दैट जो है वो किल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं, वो किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। तो अगर ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है तो किस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, वो प्रेपोजिशन कहाँ है, तो वो प्रेपोजिशन कहाँ है उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। आप इसको ऐसे लिखो, इसको लिखो they killed each other the reason, ये जो हमने दैट यूज़ किया ना, ये हमने दैट किसके लिए यूज़ किया, रीज़न के लिए यूज़ किया, तो इसको ऐसे लिखो, they killed each other the reason. तो यहाँ पे देखो दे सब्जेक्ट हो गया, किल्ड वर्ब हो गई, ईच अदर ऑब्जेक्ट हो गया। अब हमें पता ही है रीजन जो है वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं बन सकता, तो इसको किसी न किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। अब किस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनाएं, तो रीजन लॉजिक के लिए प्रेपोजिशन इंग्लिश में फॉर यूज होती है, तो यहाँ पे आप फॉर लिखो। तो इसको ऐसे लिखो, they killed each other for the reason, ठीक है, they killed each other for this reason, इस रीजन के लिए उन्होंने एक दूसरे को मार डाला। तो हमें पता ही है जो द रीजन है ये इस फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। तो अगर ये द रीजन इस फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा तो ये जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन हमने रीजन के लिए यूज किया वो भी फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। अब वो फॉर प्रेपोजिशन हम कहाँ लिखें, तो होम के साथ तो मैंने आप बताया कि आप प्रेपोजिशन को पहले भी लिख सकते हो, होम है और विच है, अगर ये रिलेटिव प्रोनाउन किसी प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट हो तो आप प्रेपोजिशन इनसे पहले भी लिख सकते हो या रिलेटिव क्लॉज में बाद में भी लिख सकते हो, दोनों चॉइस होती हैं। हमने फिलहाल में बाद में लिख दिया। लेकिन दैट के केस में अगर दैट किसी प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है तो वो प्रेपोजिशन रिलेटिव क्लॉज के बाद में ही यूज होगी। तो ये जो हमने दैट यहाँ पे लिखा है ना, ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, इतना तो हम जान ही चुके हैं। और वो प्रेपोजिशन हम इससे पहले नहीं लिख सकते, बाद में ही लिखेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, this box is the reason that they killed each other for. ये बॉक्स वो रीज़न है जिसके लिए उन्होंने एक दूसरे को मार डाला। मान लो कोई बॉक्स वगैरह है, उसमें कोई बहुत कीमती चीज़ है, कोई अलादीन का चिराग है, लोग उसको ढूंढते घूम रहे हैं और एक दूसरे की हत्या कर रहे हैं उस बॉक्स को पाने के लिए, ठीक है, तो वो बॉक्स रीज़न हो गया जिसकी वजह से उन्होंने एक दूसरे को मार डाला। तो ये ऐसा हो जाएगा, this box is the reason that they killed each other for, ठीक। अब अगर ये बात समझ में आ गई है तो अब तुम्हें ये भी समझ में आया होगा कि ये जो हिज चाइल्डहुड है ये इस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है और ये जो दैट है वो इस इन प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब चूंकि इन प्रेपोजिशन को हम दैट से पहले नहीं लिख सकते तो इसीलिए हमने उसको बाद में लिख रखा है, और वो इस तरीके से सेंटेंस बना कि दोनों इन इन एक साथ आ गए और बच्चा देख के कंफ्यूज हो जाता है। He often visit the house that he lived in in his childhood. चलो अब बताइए सही आ गया, सही समझ में आ गया कि नहीं? ठीक है, समझ में आ गया हो तो ये जो दो क्वेश्चन है ये आज मैं आपके साथ और डिस्कस करूंगा, सारे बच्चे इसका आंसर बताएं। ये दो क्वेश्चंस पढ़ो और इन दोनों क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद में, ठीक है, इनमें क्या करेक्शन है क्या नहीं करेक्शन है ये बताओ। दोनों सही है या दोनों गलत हैं, जल्दी से बताओ। सबको आंसर बताना है। All those who are live at the moment, इस समय जितने भी कैंडिडेट्स लाइव हैं उन सबको इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर करने करना है। ये जो दो सेंटेंस आपको स्क्रीन पर लिखे हुए दिख रहे हैं ये दोनों ही सही हैं या दोनों ही गलत हैं या दोनों में से कोई एक गलत है, ये जल्दी से कमेंट करके बताओ।
The man gave the child the book. The man gave the book the child. Answer बताइए। अब देखो ग्रामेटिकल अगर मैं आपसे इंटरप्रिटेशन मांगू इन सेंटेंसेस का तो मुझे लगता है सारे लोग ही बता देंगे, हमारे सारे बच्चों को ही पता होगा इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। अच्छा, तुम लोगों की एक चीज़ मैं और बता दूं, एक आदत डालो। मेरी थोड़ी सी आदत है कि मैं रिएक्ट करता हूँ, ठीक है, और कई लोगों को ऐसा लगता होगा कि ये मेरा नेगेटिव एट्रीब्यूट है, ठीक है, but deep inside me I know very well that it is not negative at all. It is the attribute that that compels me to do better every time, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये कि अगर आप मैंने कुछ पढ़ाया है और मैंने समझाया है तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपने वो पढ़ा और समझा भी है, ठीक है। तो जब कभी उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा या कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बताओगे और उसको एक्सप्लेन करोगे, ऐसा मैं मान के चलता हूँ। लेकिन जब मैं एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं पाता हूँ कि मैंने पढ़ाया, मैंने समझाया और तुमने उस बात को सीरियसली लिया नहीं, पढ़ाया समझा नहीं, देन आई रिएक्ट, ठीक। फिर मैं कई तरीके से रिएक्ट करता हूँ <laughs> ठीक है, मैं खिंचाई कर देता हूँ कई बार, कुछ साएँ बाएँ कह देता हूँ, ठीक है, बट तुम्हें उस पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है, तुम्हें ध्यान देना है पढ़ने पर, ठीक है। तुम्हें इस बात पे ध्यान देना है कि भाई ये बात हमसे एक्सपेक्टेड थी, सीखना समझना, और हमने नहीं सीखा समझा तो हमारी डांट पड़ रही है, ठीक। मुंह फुलाने वाली अप्रोच लेकर मुझसे तो नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है। तो अगर मुंह फुलाने की आदत है और ऐसी आदत है कि नहीं हमसे बहुत प्यार से बोला जाए, हम तो घर के राजा बेटा हैं, हमें तो कोई डांटता धमकाता नहीं है, फलाना ढिमकाना, तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं होता, तुम लोग जानते हो, ठीक है। तो उस चक्कर में कई बार बच्चा होता है ना, हेसिटेट करता है। ऑफलाइन क्लासेस में भी ऐसे मसले कई बार हो जाते हैं कि बच्चा डर से नहीं पूछता, वो सोचता है ऐसा ना हो कि हम पूछें और सर जी कहीं हमें यहीं पे गिरा के कूट दें। नहीं, कूटा पीटा किसी को नहीं जाता है, वो ऐसा नहीं होता है। समझदार बच्चे होते हैं, वो शब्दों से ही समझ जाते हैं, शब्दों से ही फर्क पड़ जाता है। और मैं तो बिल्कुल अहिंसक पर्सन हूँ, हिंसा तो मुझे पसंद ही नहीं है, ठीक है, मैं तो अहिंसावादी इंसान हूँ। तो मैं ये बिल्कुल मानता हूँ कि जिसके अंदर बदलाव होना है वो शब्दों से बदल जाएगा। एक दो बार डांट वांट पड़ेगी, एक दो बार खिंचाई होगी, तो जिसमें स्कोप है सुधरने का वो सुधर जाएगा। अच्छा, जो शब्दों से नहीं सुधरा फिर वो नहीं सुधरता, आप उसको कूटो पीटो जो चाहे करो वो नहीं सुधरता। तो फिर मैं उतना आगे जाता भी नहीं, ठीक है, कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्या ज़रूरत है, बड़े बड़े सारे बच्चे होते हैं, ठीक है, तो उसकी ज़रूरत भी नहीं है। तो ये सबको ध्यान रखना है कि डरना नहीं है।
इमरान खान नहीं अपना कहते हैं पाकिस्तान में कि आपने घबराना नहीं है, तो आपको बस यही ध्यान रखना है कि आपने डरना नहीं है। क्वेश्चन का आंसर पूछा गया तो अपना बताओ, चाहे सही बताओ चाहे गलत बताओ, लेकिन सोच समझ के बताओ। मतलब सही हो जाए गलत हो जाए वो एक अलग बात है, लेकिन बताओ, सोच समझ कर बताओ। तो बस तुमने बताना है, तुमने घबराना नहीं है, ठीक। बहुत सा बच्चा होता है वो सोचता है कि हम बताएंगे, ऐसा ना हो कि सर जी कहीं हमें लपेट दें, ऐसा ना हो कि हम बताएंगे सर जी कहीं हमारे फ़ोन में से फ़ोन में ब्लास्ट कर दें, हमारा फ़ोन ही फोड़ दें, हम पढ़ ही ना पाए। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, ऐसी कोई टेक्निक भी नहीं है और ऐसा मैं करता धरता भी नहीं हूँ, ठीक है। तो अपना एंगेज होना है लर्निंग में, कुछ कहा गया है बताने के लिए तो फिर बताना है। क्या कह रहे हैं, मुझे तो चाहे जूते मार लो, अरे नहीं नहीं नहीं, अरे बेटा मैं क्यों <laughs> मैं क्यों मारूंगा बच्चों को अपने, मैं क्यों पीटूंगा, मैं तुम्हें सुधारना चाहता हूँ, मैं तुम्हारा भला चाहता हूँ, ठीक है। मैं तुम्हें बेमतलब तुम्हारी पैम्परिंग नहीं करना चाहता, ठीक है। मैं तुम्हें सुधारना चाहता हूँ, इसलिए मैं ऐसा कहता हूँ। मुझे कोई तुमसे दोष थोड़ी है, मुझे कोई तुमसे द्वेष नहीं है बच्चे। तुमने मेरा कुछ छीन झपट नहीं लिया है, तुमने मेरा कुछ लूट लपाट नहीं लिया है, ठीक है। तुमने तो मेरी मदद की आगे बढ़ने में ज़िंदगी में। मैं आज जो यहाँ पर हूँ, मैं कहता नहीं हूँ कभी बच्चों से, लेकिन ये सब है तो बच्चों की वजह से ही, ठीक है। लेकिन मैं सर पे तो नहीं चढ़ा सकता, भले ही तुम्हारी वजह से, लेकिन मैं तुम्हें सर पे तो नहीं चढ़ा सकता। रहना तो तुम्हें शऊर से ही पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि मैं बच्चों का कोई मतलब बैरी हूँ या बच्चे मेरे बैरी हैं, ऐसा कुछ नहीं। मेरे लिए क्या तुम्हारी इंपॉर्टेंस है मैं अच्छे से समझता हूँ, तो तुम्हारे लिए मेरी क्या इंपॉर्टेंस है ये तुम भी बहुत अच्छे से समझते हो। तो <laughs> ऐसा नहीं है कि जूता लात नहीं होता, ये बेकार की बात है, ऐसा कुछ नहीं होगा। बस हमें पढ़ना है, पार्टिसिपेट करना है, कुछ पूछा गया है तो आंसर बताना है, सोच समझ कर बताना है, फिर चाहे सही हो जाए चाहे गलत हो जाए उसकी चिंता मत करना, वो हम देख लेंगे बाद में, ठीक है। ये नहीं कि डर से बैठे रहे कि नहीं हम कमेंट नहीं करेंगे, कहीं सर जी हमें पहचान ना जाएं, ठीक है, या कहीं सर जी कुछ ऐसा ना कर दें, हमारी आईडी ब्लॉक कर दें, ऐसा कुछ नहीं होता है, डरना नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। आ जाओ, तो the man gave the child the book, क्या बताया तुम लोगों ने? ए राइट है, बी रॉन्ग है, दोनों गलत हैं। अच्छा, कुछ लोगों को ऐसा भी लग रहा है कि दोनों ही गलत हैं, कुछ को ऐसा लग रहा है कि दोनों ही सही है, कुछ को लग रहा है एक सही है एक गलत है। आ जाओ, अब देखो समझते हैं इसको कैसे अप्रोच करना है क्वेश्चन को। जो हमने फंडामेंटल्स पढ़े हैं बच्चे, जो फंडामेंटल्स के वीडियोस आप लोगों ने देखे हैं, जिनका हमने पिछली क्लासेस में डिस्कशन किया है अभी कल वाली क्लास में, तो उससे एक चीज़ तो आपको समझ में आई होगी कि गेव है डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है। ये गेव जो है ये डाई ट्रांजिटिव वर्ब है। और इसके बाद हमने देखो व्हाट का रिप्लाई और हुम का रिप्लाई दोनों लिखे हैं, ठीक है। द बुक जो है वो व्हाट का रिप्लाई है, तो वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ये चीज़ें समझने में तो कोई दिक्कत नहीं हो रही, सबको समझ में आ रहा होगा। द चाइल्ड जो है वो हुम का रिप्लाई है और वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है।
द बुक जो है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, व्हाट का रिप्लाई है, और द चाइल्ड जो है वो हुम का रिप्लाई है, तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। तो ये सबने पहचान लिया अपने आप, ठीक है। अब देखो हमने क्या पढ़ा था बच्चे फंडामेंटल्स में, हमने ये पढ़ा कि जो हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, जो कि व्हाट का रिप्लाई होता है और यूजुअली कोई थिंग होती है, वो होता है वर्ब का real object. Real object of the verb जो होता है वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ही होता है, ठीक। जो हुम का रिप्लाई होता है और यूजुअली जो पर्सन होता है और जिसे हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहते हैं, ठीक है, तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है वो रियल ऑब्जेक्ट नहीं होता है, वो recipient of the direct object या बेनिफिशरी होता है, या फिर वो बेनिफिशरी होता है, ठीक है। ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है, हमें पहले से पता है। अब हमें ध्यान ये रखना है कि जब कभी हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले लिखते हैं, ठीक है, तो जब हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले लिखते हैं तो हमें कोई प्रेपोजिशन लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, ये सही है। लेकिन अगर हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले लिख दें जो कि वर्ब का रियल ऑब्जेक्ट होता है और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में लिखें, तो वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है ना वो इसका रेसिपिएंट हो जाता है, ठीक है। ये चीज़ इधर से उधर जा रही है तो ये रेसिपिएंट हो जाता है, तो हम उसके साथ में टू या फॉर प्रेपोजिशन में जरूरत के हिसाब से लिखते हैं। ये छोटा सा कंसेप्ट हमें समझना है कि अगर हम डाई ट्रांजिटिव वर्ब के साथ में इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में लिखें, ठीक है, तो फिर उस केस में हमें प्रेपोजिशन लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। The man gave the child the book, खत्म। लेकिन अगर हम किसी कारण से डायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले लिख दें, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बाद में लिख दें, तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो रेसिपिएंट या बेनिफिशरी होता है उसके साथ हमें टू या फॉर प्रेपोजिशन लिखनी पड़ती है। अगर वो बेनिफिशरी कैटेगरी का इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है तो फॉर लिखना पड़ता है, ठीक है, और अगर वो रेसिपिएंट कैटेगरी का इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है तो हमें टू प्रेपोजिशन लिखनी पड़ती है। ये हम पहले पढ़ चुके हैं। चलो, तो अगर ये बातें तुम्हें समझ में आ गई तो वो वाला सही था, ये वाला गलत था। ये जो हमने लिखा ना man gave the child the book, ये सही है। The man gave the book the child, ये गलत है। इसको हमें लिखना पड़ेगा the man gave the book to the child. Book जो है ना वो बच्चे के पास जाएगी, बच्चा उसका रेसिपिएंट है, रेसिपिएंट है तो टू प्रेपोजिशन लिखो। अब ये जो आप छोटा सा ग्रामर कॉन्सेप्ट है, ठीक है, इसको समझने से देखो हमें फायदा क्या मिलता है, मैं आपको समझाऊं। इसको समझने से हमें यहाँ पर बहुत बड़ा फायदा मिलता है बच्चे। जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिखा, मैंने एक क्वेश्चन लिखा ही टोल्ड मोहन, नहीं छोड़ो, she told Mohan the secret, ठीक। अब जैसे ही जो हमने सेंटेंस लिखा है, आप इसमें देखोगे टोल्ड डाई ट्रांजिटिव वर्ब है, मोहन इसका एक ऑब्जेक्ट है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है, द सीक्रेट इसका एक ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। अब अगर कोई वर्ब ऐसे ही हो जो कि डाई ट्रांजिटिव हो, जिसके साथ में डायरेक्ट इनडायरेक्ट दोनों ही ऑब्जेक्ट हो, ठीक, तो हम उसके दो पैसिव बना सकते हैं। दोनों ऑब्जेक्ट को एक एक बार सब्जेक्ट बनाओ तो दो पैसिव बन जाते हैं। अब जब हम इसके दो पैसिव बनाएंगे तो देखो होगा क्या, जब हम इसका पैसिव वन बनाएंगे तो मान लेते हैं हमने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना लिया। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कौन है? मोहन। तो हमने मोहन को सब्जेक्ट बना के वॉइस का वॉइस चेंज कर दी, Mohan was told the secret by her, हमने ऐसे लिख दिया, ठीक। अब अगर हम इसका पैसिव टू बनाएं, पैसिव टू का मतलब जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है उसको भी सब्जेक्ट बना के वॉइस चेंज करें, तो हम लिखेंगे the secret was told to Mohan by her. अब यहां पर देखोगे तो पाओगे कि ये जो टोल्ड वर्ब है पैसिव वॉइस में वॉज टोल्ड, ठीक है, तो यहां पर हमने इसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखा द सीक्रेट, लेकिन यहां पर हमने मोहन को ऑब्जेक्ट बना के लिखा टू प्रेपोजिशन का, ठीक। लेकिन ऊपर वाले सेंटेंस में ऐसा नहीं था, मोहन जो था वो ऑब्जेक्ट था टोल्ड का और टू नहीं लिखा था। तो ये पॉइंट कई बार ना बच्चों को कंफ्यूज करता है कि उनको ये पॉइंट कंफ्यूज करता है, उन्हें ये समझना मुश्किल हो जाता है कि भाई जब यहाँ पर मोहन के साथ हमने टू नहीं लिखा तो यहाँ पर मोहन के साथ में टू क्यों आ गया। तो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं क्योंकि उन्होंने ये पढ़ रखा होता है, याद कर रखा होता है कि टोल्ड के साथ में टू प्रेपोजिशन नहीं आती, ठीक है। लेकिन अब आपको समझने की जरूरत है कि इन दोनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि यहाँ पर हमने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, तो जो वर्ब है पैसिव वॉइस में उसके बाद उसका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है। अच्छा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होता है वर्ब का रियल ऑब्जेक्ट होता है, तो हमें कोई प्रेपोजिशन वगैरह की जरूरत नहीं, ऐसे सेंटेंस सही हो गया। लेकिन जब हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देंगे तो जो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है वो प्रेपोजिशन वर्ब का ऑब्जेक्ट तो होता नहीं, वो तो वर्ब का रियल ऑब्जेक्ट नहीं होता, वो तो रेसिपेंट होता है, तो हम उसको प्रेपोजिशन के साथ लिखते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम किसी डाई ट्रांजिटिव वर्ब के साथ में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों ऑब्जेक्ट लिखते हैं, तो अगर हम इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले लिख रहे हैं तब तो कोई प्रेपोजिशन नहीं, लेकिन अगर वहां पे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ना लिखा हो या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पैसिव बनाते समय पहले सब्जेक्ट बना दिया गया हो, तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को प्रेपोजिशन के साथ लिखना पड़ता है, ठीक है। तो हमें इसको ऐसे लिखना पड़ेगा, the secret was told to Mohan by her, ठीक है, Mohan was told the secret by her. तो कई बार बच्चा होता है ना इस टू को समझ नहीं पाता और गलत ऑप्शन टिक कर देता है, the secret was told Mohan by her, ऐसे टिक कर देगा। जब ये बातें आपको समझ में आ जाएंगी तो आप जान जाओगे कि वो ऊपर लिखा गया सेंटेंस सही था, ये वाला गलत था, इसको टू लिख के तब सही करना पड़ेगा, ठीक। तो अभी हम लोग ना एक क्लास और रखेंगे।
GRAMMAR vs LOGIC पे कुछ और सिचुएशंस डिस्कस करेंगे, तो एक बार ना आप मेंटली पूरा प्रिपेयर्ड हो जाओगे सिलेबस के लिए, मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाओगे, फिर अपना चैप्टर वाइज सिलेबस स्टार्ट कर देंगे, ठीक। बाकी ऐसा ही है कि एक दो छोटे छोटे काम करने, खाली टाइम में इंग्लिश पढ़ते रहनी है। आप, मैं रिकमेंड करता हूँ हमेशा अकेडमिक की बुक्स को, ठीक है, क्योंकि मुझे पता उन्हीं में सब कुछ है, जो काम की चीज़ें सब उनमें है। तो मैं आपको भी अकेडमिक की बुक्स ही रिकमेंड करूँगा। किसी भी प्राइवेट पब्लिकेशन की सेवन्थ और एट्थ स्टैंडर्ड की इंग्लिश की बुक्स ले लो। दो बुक्स सेवन्थ में होती हैं इंग्लिश की, दो एट्थ में होती हैं। एक होती है रीडर बुक और एक होती है ग्रामर बुक, ठीक है। दोनों ले लो, सेवन्थ की भी दोनों ले लो, एट्थ की भी दोनों ले लो, ठीक है। लेना किसी प्राइवेट पब्लिकेशन की, एनसीईआरटी की जो बुक्स होती हैं गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस की छपी हुई, वो मत लेना, क्योंकि उनमें क्या होता है चैप्टर्स अच्छे नहीं होते हैं थोड़े, और चैप्टर अगर अच्छे होते भी हैं तो उन पर एक्सरसाइजेज वगैरह अच्छी नहीं होती हैं। प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स महंगी ज़रूर होती हैं, लेकिन वो काम करती हैं। चैप्टर के एंड में काफ़ी एक्सरसाइजेज होती हैं, वोकैब की एक्सरसाइजेज भी होती हैं, कॉम्प्रिहेंशन की एक्सरसाइजेज भी होती हैं, ग्रामर की एक्सरसाइजेज भी होती हैं, ठीक है। और चैप्टर्स भी कंपेरेटिवली थोड़े अच्छे होते हैं, ठीक है। कंटेंट ज़्यादा होता है। सरकारी किताबें होती हैं बहुत पतली किताबें होती हैं, उनमें बहुत कम कंटेंट होता है। प्राइवेट बुक्स होती हैं प्राइवेट पब्लिकेशन के, उनमें चैप्टर्स ज़्यादा होते हैं, कंटेंट ज़्यादा होता है, तो एनरिचमेंट होता है। कुल मिला के पैसे पड़ते हैं लेकिन काम हो जाता है। तो प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक ले लीजिए किसी से भी। ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करना चाहते हो क्योंकि नई किताबें बड़ी महंगी आती हैं, प्राइवेट पब्लिकेशन वाले स्कूल वालों के साथ में गो-, गोरख धंधा करके मतलब कमीशनबाजी चलती है, तो आप लोगों को तो पता ही होगा। तो इस वजह से उनके ओवर प्राइस्ड होते हैं बुक्स, काफ़ी ज़्यादा, मतलब साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये की एक किताब होती है। तो अगर आप उतना खर्च नहीं करना चाहते हो तो हर एक बड़े शहर में या शहर में मुझे लगता है पुरानी किताबों की कोई ना कोई मार्केट होती है या दुकान होती है जहाँ पे पुरानी किताबें बिकती हैं, खरीदी जाती हैं, तो वहाँ से जाके पुरानी ले लो, आधे प्राइस में मिल जाएगी। नहीं तो अड़ोस पड़ोस में, घर रिश्तेदारी में, जान पहचान में कोई ऐसे बच्चे हों जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हो सातवीं आठवीं क्लास में, उनकी बुक्स ले लो। अगर वो अगले क्लास में प्रमोट हो गए तो उनकी बुक्स ले लो। तो मतलब वो बुक्स इकट्ठी कर लो, उनको खाली टाइम में पढ़ा करो। मुझे कोई बताने की ज़रूरत नहीं कि तुम क्या पढ़ रहे हो, उसमें से क्या पढ़ लिया, वो अपनी मर्जी से पढ़ते रहो, ठीक है। ऐसा करना है। तो नाम बता दो, देखो नाम बताने में कुछ नहीं है, मैं ओरली ऐसे बता देता हूँ। दिल्ली में कुछ प्राइवेट पब्लिकेशन की जिनकी बुक्स मिलती हैं, ठीक है, रत्ना सागर, सागर रत्ना शायद नहीं, रत्ना सागर, रत्ना सागर एक पब्लिकेशन है, और होली फेथ है, प्राची है, कॉर्डोवा है, सृजन है, मैरीगोल्ड है, ब्लू हाउस है, ब्लैक स्वान है, डीएवी की बुक्स हैं, डीएवी स्कूल्स की बुक्स हैं, डीपीएस स्कूल्स की बुक्स हैं, वो काम करती हैं, अच्छी बुक्स होती हैं। और ऑक्सफोर्ड पब्लिकेशन की भी बुक्स आती हैं एकेडमिक्स के लिए, कैम्ब्रिज की भी बुक्स आती हैं एकेडमिक्स के लिए, ठीक है। तो मतलब कोई भी ले लो, प्राइवेट पब्लिकेशन हो, बस ये ध्यान रखना, कोई भी ले लो, कोई भी, बात समझ में आई? चलो इशारे समझा करो।
तो आज के लिए बस इतना ही। बाकी कोई छोटा मोटा क्वेश्चन होगा तो मैंने तुम लोगों को अपना प्राइवेट व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है तुम लोगों के पास में, ठीक है। तो कोई छोटा मोटा डाउट होता है, कोई क्वेरी होती है तो उस पर पूछ सकते हो। व्हाट्सअप पे कांटेक्ट करने का एक तरीका होता है, एट अ टाइम एक क्वेश्चन, जब उसका रिप्लाई आ जाए तो नेक्स्ट भेजना है, नहीं तो एक दिन हो जाए, चाहे दो दिन हो जाए, चार दिन हो जाए। वैसे चार दिन होते नहीं है, लेकिन अगर हो जाए तो इंतजार करना है, ठीक है। तो छोटे मोटे कोई क्वेरी है, छोटा मोटा कोई कन्फ्यूजन है तो आप व्हाट्सअप पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर सबके पास है मेरा पर्सनल। बाकी अगली क्लास में मिलेंगे। तो अभी इसी टॉपिक को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे कि लॉजिक वर्सेस ग्रामर जो है, इस तरीके से सेंटेंस को देखने की हमें आदत डालनी है बारीकी से, फिर उसके बाद चैप्टर से स्टार्ट करेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही बच्चों, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक खूब पढ़ो, खूब बढ़ो। Thank you, bye, good night.